दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ट्वीट करते कहते हैं कि लाने और ले जाने का हवाला देते उन्होंने कहा कि इसलिए ज़रूरी है कि कोई पढ़ा लिखा प्रधानमंत्री। उनका कहने का मतलब उन्होंने मूर्ख कह दिया।
अगर अरविंद केजरीवाल के दादा दादी नाना नानी जिंदा होते और वो अपढ़ होते तो ये तो मुख्यमंत्री के आवास में भी नहीं उसको घुसने देते। ये आदमी का बुद्धिमान होना जरूरी है। एक बार चाहे उसका वो बुद्धिजीवी ना हो। आपने बुद्धिजीवी की क्या परिभाषा बनाई है? शिक्षक, चिकित्सक, अधिवक्ता, इनको ही तो आप लोग बुद्धिजीवी मानते हैं क्योंकि डिग्री धारक हैं। और माँ कितनी बुद्धिमान हमारी थी जो एक दर्जा भी नहीं पढ़ी थी, जिन्होंने छह बच्चों का लालन पालन शिक्षा चिकित्सा की व्यवस्था कर दी, संयुक्त परिवार को लेके चली और घर में ज़मीन नहीं बटी आज तक। तो मोदी जी तो बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, डिग्री होल्डर हैं, लेकिन एक हज़ार केजरीवाल टाइप के सो कॉल्ड बुद्धिजीवियों से मोदी जी ज़्यादा बुद्धिमान हैं। और ये जो बार बार ऐसे बोलता है, आसमान की तरफ थूकोगे तो प्रकृति का नियम है कि मुंह पे ही गिरेगा। मुझे लगता है कि इनके जो वो वायरस थे वो एक्टिवेट हो गए। पहले तो ये मुंह खोलते थे सुबह तो मोदी जी के खिलाफ बोलते थे, फिर लोगों ने सलाह दी कि तुम जर्रा हो और वो आसमान है। जो आलोचना लगती है वो बराबर के लोगों के बीच में ठीक लगती है, तुम्हारी कोई औकात ही नहीं है। तुम्हें गलतफहमी हो गई थी तो बनारस की जनता ने चौदह में बता भी दिया था कि तुम्हारी हैसियत क्या है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि आसमान पे थूकोगे तो मुंह पर ही गिरेगा और एक दिन फिर ये थूक चटुगल हो जाएंगे जब मुंह पे इतना गिरेगा, फिर इनको चाटना पड़ेगा।